जलसे भारत के आम लोगों की जिन्दगी में हमेशा से रचे बसे रहे हैं उत्सफ के बिना यहां सब कुछ अदो रहा है पूरा गाउं जब एक आंगन में एकठा हो तो ढोल धमाके बजने ही है गीतों के सुर गुंजने ही है महीने का पहला मंगलवार है आज गर्भवती महिलाओं की गोद भराई का मौका महिला एवं बान विकास विभाग की पहल से अब यह शुब अफसर आंगन वाड़ी में सब के साथ मनाया जाता है समुदाय की भागिदारी न जाने कितने परिवारों को खुशी के मौके पर एक कर देती है महीने का दूसरा मंगलवार आज का खास मौका है छै माह के बच्चों के अनपराशन का अब ये बच्चे सिर्फ माह के दूद पर निर्भर नहीं होंगे अच्छी सेहत के लिए अब इन्हें उपरी आहार भी मिलेगा कुपोशन से बचाव के लिए सही समय पर उपरी आहार सबसे जरूरी है गोद भराई महीलाओं की बच्चों का जनम दिन छे महीने के बच्चों जाते थे उनका अनपराशन अपने अपने घरों में अलाग अलाग व्यक्तिकत तोर पर करती थी लेकिन जब से ये आंगनवाडी में ये प्रोग्राम चालू होने लगा मंगल दिवस का सबसे सभी वर्ग के महीलाओं की गोद भराई करती है उनके मंगल की कामना करती है यानि कि इससे समाजी की एकता करती ही कहिए जहां मस्ती का माहूल हो वहां बच्चों को बुलाना नहीं पड़ता देखिए वे कैसे खुद बखुद चले आते हैं आज गाउं की आंगनवाडी बच्चों के शोर से भरपूर है महीने का तीसरा मंगलवार आज मनता है बच्चों का जन दिवस महीने का जोधा मंगलवार होता है हमारी बेटियों का किशोरी बाले का दिवस एक परिवार की जीवन शंखला में बच्चियों की ये उम्रस सबसे एहम है उनकी सेहत के लिए, समझ के लिए, सम्मान के लिए तो ये सारी जरूरी जानकारिया उन्हें आज यहां मिलेंगी उनकी सेहत की जांच होगी, आयन फॉलिक एसिट की गोलिया मिलेंगी साथ में जीवन कौशल शिक्षा और आखिर में कुछ रचनात्मक गतिविधिया कुछ खेल, रंगोली पहले तो बहुत कम लड़कियां आती थी आंगनवाडी में, कोई आता था, कोई नहीं आता था फिर दीरे दीरे बहुत सारे लड़कियां बढ़ती गई और फिर हम सब सारे लोग मिलके आते हैं आगनवाडी में पीछे, गर्भवती की सेहत की सारी जरूरी जानचे हो, सुरक्षित प्रसव की जानकारी मिले, गर्भवस्ता में सेहत भरे खानपान के प्रती महिलाएं सजक हो, बच्चों को सही समय पर उपरी आहार की शुरुआत हो, आंगनवाली की गति विध्यों में समुदाय सहयोग करें, आखित मा बच्चों की सेहत से बड़ा कुछ नहीं है